नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि भगवान के आसीम आशीर्वाद से आप बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आप सभी को बता दें कि आपके साथ बैठा है यह दो देवता। जी हाँ दोस्तों, अब आपको अपने जीवन काल में ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। जी हाँ दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, जो बातें हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों आपके जीवन का सबसे बड़ा मूल मंत्र होगा। जी हाँ दोस्तों दोस्तों अगर आप यह बातों को समझ जाएंगे तो दोस्तों यकीन कीजिए आपका पूरा इतिहास ही बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह दो देवता के आशीर्वाद से आप सभी के जीवन काल में अब बहुत ही बड़े चमत्कार होने वाले हैं। यह दो देवता आप सभी के जीवन काल में जो खुशखबरी आपको देने वाले हैं, जो संकेत आपको देने वाले हैं, जिन्हें सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप सब अभी भी इन बातों से अपरिचित हैं, अभी भी इन्हें समझ नहीं पा रहे हैं कि आखिर आपके जीवन काल में क्या चल रहा है। तो दोस्तों हम आप सभी को यह एक चीज बता दें कि अभी भी मौका है, अब जान जाएं। दोस्तों अगर आप इन्हें समझ जाएंगे, अगर आप इन्हें पहचान लेंगे तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आपके घर के कन कन मिट्टी भी सोना बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों अगले छह दिनों का समय आपके लिए बहुत ही बड़ा मौका है। यह समय आपको अपने जीवन काल में कुछ कार्यों को करने से सावधान रहने होंगे और कुछ कार्यों को लेकर आपको बचना भी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इनसे आप अपने जीवन काल में आप उन सभी चीजों के बारे में समझ पाएंगे कि यह दो देवता आखिर कौन है और अब आपके जीवन काल में ये क्या दर्शाना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं। आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में कौन-कौन से बड़े बदलाव करना चाहते हैं, आपके प्रत्येक क्षेत्र में आने वाले छह दिनों में कौन-कौन से बड़े बदलाव होंगे, साथ ही साथ इनकी पहचान कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों आप समय निकालकर वीडियो को बस शुरू से अंत तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इनमें आपकी ही फायदा है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों सर्वप्रथम जो भी महाकाल के सच्चे भक्त हैं दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल जरूर लिख दें। दोस्तों इनसे महाकाल का आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक अच्छे ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दोनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी कि दोस्तों एक बार एक व्यक्ति ने किसी संत से या फिर अपने गुरु से पूछा कि हम ईश्वर के आगे, भगवान के आगे सिर आखिर क्यों झुकाते हैं। तो दोस्तों संत ने बड़ा ही सुंदर और मुस्कान के साथ अपने चेले को यह उत्तर दिया कि हमारे सारे चिंताएं हमारे मस्तिष्क पर निवास करती है और जब भी हम ईश्वर के आगे, भगवान के आगे सिर झुकाकर हम प्रणाम करते हैं तो वे जो सारी चिंताएं हमारे मस्तिष्क पर हैं दोस्तों, वह ईश्वर के चरणों में पहुंच जाती है और हम चिंताओं से मुक्त हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपको यह बातें सच्ची लगी हो, अगर यह बातों को आप समझ पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले ये छह दिनों में यह दो देवताओं को आप कैसे पहचान कर सकते हैं और इनके आशीर्वाद से आप सभी के जीवन काल में कौन-कौन से बड़े चमत्कार होने वाले हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें कि आपके अच्छे और बुरे कर्मों में यह दो देवताओं का हाथ है। जी हाँ दोस्तों, जब भी आपने अच्छे कर्म किए हैं तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपको कुछ संकेतों को भी इन्होंने दिया है, जिनसे दोस्तों आप सतर्क और सावधान भी रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आप आने वाले छह दिनों में इनके कैसे पहचान कर सकते हैं, तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आने वाले छह दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में कुछ ऐसे संकेत आप सभी को मिलने वाले हैं, जो कि दोस्तों आप सभी को दर्शाएंगे कि यह दो देवता आपके ही पास हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप सभी को बता दें कि आने वाले छह दिनों में आपके घर में या फिर आपके घर के आसपास में दोस्तों आप देखेंगे कि चींटियों का झुंड आएगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसे भी छोटे-छोटे जीव हैं जो कि आपके पास झुंड बनाकर आएंगे। तो दोस्तों अगर यह आपके पास आते हैं तो दोस्तों आपको समझ जाना है कि आपका अच्छा समय आ गया है। जी हाँ दोस्तों, इसके उपरांत दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अगर आपके आसपास में कोई मोर पंख दिख जाए तो दोस्तों यह भी बहुत ही अच्छा संकेत है आपके अच्छे दिन की। जी हाँ दोस्तों, इसके उपरांत दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अगर आपके सपने में कोई धुन सुनाई दे तो दोस्तों इनसे भी बहुत ही अच्छी शुभ संकेत है, बहुत ही अच्छी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि जो यह दो देवता हैं आने वाले छह दिनों में आप सभी के जीवन काल में कौन-कौन से चमत्कार करने वाले हैं, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में कौन-कौन से खुशखबरियां आपको देने वाले हैं। बात करते हैं पूरे विस्तार से।
दोस्तों अब आपका आने वाला समय भगवान भोलेनाथ की कृपा से समय बहुत ही मिश्रित फलदायक रहेगा। आप किसी विशेष लक्ष्य को हासिल करने के लिए प्रयासरत करेंगे और उसमें आप सफल भी होंगे। दिनों में आपके द्वारा कोई लिया गया कोई महत्वपूर्ण निर्णय बेहतर साबित होगा। घर के सदस्यों का सहयोग और सलाह भी आपके लिए लाभदायक रहेगी। दोस्तों आप इन दिनों में बहुत ही व्यस्तम दिनचर्या रहेंगे, पर भोलेनाथ की कृपा से आप कार्य के लिए भी समय निकाल लेंगे और उसमें सफल भी होंगे। अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित रखें, इससे सभी काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे। आपका सकारात्मक रवैया और संतुलित सोच किसी भी समस्या को सुलझाने में सहायक रहेगी। खास लोगों के संपर्क में रहें और सामाजिक गतिविधियों में भी भाग लें। नई नई जानकारियां मिलेगी। मन मुताबिक कार्यों में समय व्यतीत होने से मानसिक शांति अनुभव होगी। इन दिनों में महिलाओं के लिए भी सुकून भरा वातावरण रहेगा। आपका रहन सहन और बोलचाल का तरीका दूसरों को आपकी तरफ आकर्षित करेगा। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। किसी विपरीत परिस्थितियों में समानता बनाए रखें। पुरानी नकारात्मक बातों को हावी न होने दें। किसी भी काम को जल्दबाजी की बजाय सहज तरीके से पूरा करने का प्रयास करें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। अगर दोस्तों आपको कहीं निर्णय लेने में दिक्कतें आए तो किसी वरिष्ठ व्यक्ति की सलाह अवश्य लें, निश्चित ही आपको सफलता मिलेंगे। और शांति से परिस्थितियां संभालें। बातचीत करते समय नकारात्मक शब्दों का प्रयोग न करें। व्यवसाय में अपने काम की क्वालिटी को और बेहतर करना जरूरी है। अगर कार्य क्षेत्र की व्यवस्था में कुछ परिवर्तन संबंधी योजना बन रही है तो दोस्तों उन पर तुरंत अमल करें। प्रॉपर्टी संबंधी व्यवसाय में कोई बड़ी डील हो सकती है। योजना बनाने के साथ साथ उन्हें क्रियान्वित करना भी जरूरी है। ध्यान रखें कि बहुत अधिक सोच विचार करने से भी काम हाथ से भी निकल सकते हैं। ज्यादा अभिमान और खुद को सुपीरियर समझना ठीक नहीं है। समय आपके पक्ष में है। मार्केटिंग संबंधी कार्य को निपटाने के लिए उचित समय है। आपके सभी काम व्यवस्थित रूप से संपन्न होते जाएंगे। किसी छोटी सी बात पर विवाद भी होने की आशंका है। रिस्क प्रवृत्ति के कार्यों में पैसा न लगाएं, वरना नुकसान भी हो सकता है। दोस्तों, इस समय व्यावसायिक स्थिति बेहतर बनी हुई है। निवेश संबंधी गतिविधियों की जानकारी प्राप्त करने में उचित समय लगाएं। इस समय भविष्य की योजनाओं पर पैसा लगाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। आप जो भी काम में हाथ लगाएंगे दोस्तों, भगवान की कृपा से आपको सफलता ही मिलेगा। यहाँ पर पारिवारिक माहौल में भी आपका सुकून भरा रहेगा। सभी सदस्यों की आपसी तालमेल बेहतर होने से घर में खुशनुमा वातावरण भी रहेगा। पारिवारिक संबंध में मधुरता और तालमेल रहेगा। प्रेम प्रसंगों में एक दूसरे के लिए ईमानदार रहें। परिवारजनों के साथ हास्य फरियास और मनोरंजन में समय व्यतीत होगा। लव पार्टनर के साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाने का भी मौका मिल सकता है। तो इन दिनों में भगवान की कृपा से आपकी सभी गृहस्थी बहुत ही अनुकूल है। खर्चों की अधिकता रहेगी, परंतु खर्चे बेहतर कार्यों के लिए होंगे, इसलिए चिंता न करें। आपकी कार्य कुशलता से उम्मीद से ज्यादा लाभ मिलने की संभावना है। पिछले कुछ समय से चल रही अस्त व्यस्त दिनचर्या में भी सकारात्मक बदलाव आएगा। दोस्तों, इस समय अपने कार्य करने की प्रणाली में कुछ बदलाव करने की जरूरत है। दोपहर बाद परिस्थितियां लाभदायक बनी रहेगी। पिछले कुछ समय से चल रही बाधाएं भी दूर होगी। दोस्तों, इन दिनों में आपका सभी दृष्टि से समय बहुत ही अनुकूल है। नकारात्मक परिस्थितियों में परेशान होने की बजाय समस्या का हल निकालने का प्रयास करें, आप सफल भी होंगे। दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच खट्टी मीठी नोकझोंक रहेगी। अविवाहित लोगों के लिए विवाह के योग बन रहे हैं। वैवाहिक संबंध में मधुरता रहेगी। प्रेम संबंध में गलतफहमी की वजह से दूरियां आ सकती है, इसलिए सावधान रहें।
दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो कब्जियत और गैस की समस्या बढ़ सकती है। खान पान व्यवस्थित रखें, आयुर्वेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें।
आइए दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि यह समय आपको कौन से उपाय को करना चाहिए। दोस्तों, अगले आठ दिनों के अंदर अब अपने घर में दूध और बेलपत्र एक कटोरी में लेकर दोस्तों अपने छत के ऊपर रख दें या फिर घर से बाहर ऐसे स्थान पर रख दें जहां पर छोटे-छोटे जानवर आते हैं, छोटे-छोटे कीटनाशक आते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसे जगह पर रख दें, वह ग्रहण कर लेंगे। तो दोस्तों यकीन कीजिए कि आपके जीवन के सबसे बड़े वरदान आपका सफल हो जाएगा। जीवन काल में कल्याणकारी स्थितियां आपको मिलती रहेगी। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग ब्लू है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों भगवान महाकाल का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।